वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
दोस्तों, आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से 15 अक्टूबर 2022 को second shift का पेपर देखेंगे यहाँ पर हम UPSSSC PET का। क्वेश्चन बुकलेट जीरो टू है मेरे पास, यहाँ से शुरुआत करते हैं। पहला हमारा प्रश्न है कि किस राज्य सरकार ने पाँच हज़ार रुपए की काशी यात्रा सब्सिडी योजना शुरू की है, यानी उनके राज्य से जो काशी यात्रा करेंगे उनको पाँच हज़ार रुपए की सब्सिडी देगी। कर्नाटक की गवर्नमेंट ने ये अनाउंस किया था, ऑप्शन नंबर सी है। और इसके बाद कॉमनवेल्थ डिप्लोमेटिक अकेडमी प्रोग्राम किसने शुरू किया? इंडिया यूके ने मिलकर के, ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद आइए किस कंपनी के आइए ने इंडियन एयरफोर्सेस के हेलीकॉप्टर्स के लिए एडीएस की आपूर्ति हेतु एक बेलारूस की कंपनी के साथ बेलारूस और उसकी एक सहायक कंपनी के साथ समझौता किया, तो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने किया था, बीईएल ने, ठीक है। बीईएल ने समझौता किया था बेलारूस की कंपनी के साथ आईएएफ के हेलीकॉप्टर्स के लिए एडीएस की आपूर्ति के लिए। देन इसके बाद नारी को नमन योजना कहाँ शुरू की गई थी? हिमाचल प्रदेश से, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। इसके बाद हमारा प्रश्न यह है कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने निम्नलिखित में से किस जिले में Sampurnanand sports college Sampurnanand sports stadium में 1800 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का उद्घाटन किया? तो ये परियोजना अनाउंस की गई थी मोदी जी द्वारा वाराणसी यात्रा पर, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है कि India's booming gig and platform economy शीर्षक से रिपोर्ट किसने पब्लिश की थी? इंडिया की ऑर्गेनाइजेशन, इंडिया की थिंक टैंक नीति आयोग ने। नीति आयोग के वाइस चेयरपर्सन कौन है, सीईओ कौन है, दोहरा लीजिएगा, अभी दो शिफ्ट बाकी हैं, ठीक। परमेश्वरन अय्यर, ठीक है, कौन है ध्यान रखिएगा, सीईओ हैं नीति आयोग के। और श्री सुमन बेरी हैं वाइस चेयरपर्सन। नीति आयोग कब बना था ये भी देख लीजिए, एनडीसी वगैरह पूछ रहे हैं फर्स्ट और second shift में तो। खैर सिंगल एंट्री मल्टीपल एग्जिट के विचार पर एक एजुकेशन टाउनशिप बनाने की योजना कौन तैयार कर रहा है? इंडिया फर्स्ट एजुकेशन टाउनशिप जो है कहाँ बनेगी, हमने आपको बताया था करंट अफेयर में, उत्तर प्रदेश में बनेगी, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? उत्तर लक्षद्वीप है, ऑप्शन नंबर बी। हमारा अगला प्रश्न है कि छात्र पारिस्थितिकी के लिए एक नया डिजिटल प्लेटफॉर्म कैंपस पार्क इस बैंक ने लॉन्च किया है? आईसीआईसीआई बैंक ने, ऑप्शन नंबर ए। कितने राज्य बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करते हैं? पांच करते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। असम, वेस्ट बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा ये शेयर करते हैं। त्रिपुरा तीन तरफ से घिरा हुआ है बांग्लादेश से। अगला है कि पोलैंड की मुद्रा कौन सी है? तो ज़्लॉटी है मुद्रा, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश का लोकप्रिय शास्त्रीय नृत्य कौन सा? कथक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। उसके बाद है कि अब लोकसभा सत्र को स्थगित करने की शक्ति किसको प्राप्त है? लोकसभा सत्र को प्रोरोग करने की शक्ति है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास, ऑप्शन नंबर सी। अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? International day of non violence मनाया जाता है बापू की जयंती पर दो अक्टूबर में। वास्को डी गामा का मकबरा कहाँ पर स्थित है? यह है कोच्चि केरल में, ठीक। इसके बाद थॉमस कप किससे संबंधित है? बैडमिंटन से। विंग्स ऑफ फायर किसकी आत्मकथा है? उत्तर हो जाएगा यहाँ पे, तो इसका उत्तर ए पी जे अब्दुल कलाम है। सरोजिनी नायडू अगर आपने गलती से लगा दिया तो कंफर्म नहीं है। सरोजिनी नायडू की किताब का जो नाम है वो है द ब्रोकन विंग, ठीक है। ब्रोकन विंग अगर पूछा गया होता तो उत्तर सरोजिनी नायडू हो जाता, ठीक।
अगला प्रश्न अट्ठारह, ग्लोबल वार्मिंग का अपेक्षित परिणाम क्या है? तटरेखा में परिवर्तन हो जाता है क्योंकि सागर बढ़ जाते हैं, ऑब्वियसली सी दिया हुआ है, क्रॉपिंग पैटर्न बदल जाता है, उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ए, ठीक है, ऑल ऑफ द अबव सही है। ये जो दो गद्यांश इसमें पूछे गए हैं second shift में पंद्रह अक्टूबर में, इसमें बड़ा ध्यान से आपको पढ़ना था, काफ़ी समय आपका यहाँ पे जाना चाहिए था, अदरवाइज निश्चित तौर पर आपका एक आधा तो गलत हो गया होगा। आजकल पढ़े लिखे नवयुवक विदेश क्यों जाते हैं, सबल तर्क बताना है, तो सबल तर्क यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे दिया हुआ है कई माता पिता का भी सपना होता है कि उनकी संतान विदेश में जाकर पढ़ने जाए और सुख चैन की ज़िंदगी बसर करे और समाज में उनका नाम ऊंचा हो। तो यहाँ पर बी सी वाला मोस्ट अप्रोप्रिएट है, सपना पूरा करने, सुख चैन की ज़िंदगी बसर करने और समाज में प्रतिष्ठा बढ़ाने, ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद है कि इस प्रकार के व्यवहार के साथ वह हमारे साथ कैसे रह पाएंगे, इसमें कौन से ऐसे व्यवहार की ओर संकेत किया गया है जिससे उनकी संतान उन्हें अपने साथ नहीं रख पाती है। तो ये है यहाँ पे एडजस्टमेंट का मामला, बच्चों के परिवार के सदस्यों, पत्नी और उनके बच्चों के रहन सहन, खान पान, पहनावे और चाल चलन पर ऐतराज और कटाक्ष करते होंगे, ठीक है, तो ये मोस्ट अप्रोप्रिएट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद है कि विदेश जा सक जा बसे बच्चों के व्यवहार में परिवर्तन के लिए सबसे दोषी कौन है, अनुच्छेद के आधार पर बताना है। तो बच्चों के मन में बचपन में माँ बाप द्वारा, एक्चुअली ये थोड़ा मैं गलत पढ़ रहा हूँ, अधूरे संस्कार यहाँ पे दोषी हैं, क्योंकि यहाँ पे साफ तौर पर लिखा हुआ है शायद उनके संस्कारों में ही कमी रह जाती होगी, कमी यानी कि अल्पता यानी कि अधूरापन, तो अधूरे संस्कार यहाँ पे दोषी हैं, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। उसके बाद विदेश में जा बसे बच्चों के माँ बाप अपने द्वारा भोगे जाने वाले कष्टों, दुश्चिंताओं की चर्चा किसी से क्यों नहीं करते हैं, जग हंसाई से बचने के लिए, ऑप्शन नंबर सी, ठीक। उसके बाद है कि बच्चों की शिकायत है कि माँ बाप पत्नी और बच्चों के साथ एडजस्ट नहीं करते हैं, ठीक है, बच्चों की शिकायत है उनके माँ बाप उनकी पत्नी और बच्चों के साथ एडजस्ट नहीं करते हैं, अपनी पुराने ज़माने की चीज़ों को यहाँ थोपना चाहते हैं, इसके लिए कौन दोषी है? तो इसके लिए दोषी है दो पीढ़ियों का अंतराल, ऑप्शन नंबर बी, ठीक। ये सेकंड अनुच्छेद भी मुझे लगता है कि कंटिन्यूएशन में लिया गया है, सेम थीम इसमें भी देखने को मिल रही है। तो इसमें पूछा गया है कि आजकल के बुजुर्गों के लिए बदलते आ, समय की सर्वोच्च मांग कौन है जिससे अपना जीवन चैन से व्यतीत कर सकें। अच्छा, ये आपको बता दें कि ये अजम्पशन बेस्ड है, कोई भी तर्क आपको नहीं देखने को मिलेगा आपको पैराग्राफ में लिखा हुआ, लेकिन आपको डिराइव करना है दिए गए इन्फॉर्मेशन से। तो बुजुर्ग बुढ़ापे के लिए कुछ अर्जित करके रखें और अगली पीढ़ी के सदस्यों पर बोझ ना बने और ना अपनी राय थोपें, तो ये मोस्ट अप्रोप्रिएट जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद है कि कौन से माँ बाप अपने अपने ही घर में दीनहीन होकर बच्चों का मुंह ताकते हैं, तो जो माँ मा, माता पिता बदलते समय के साथ अपने आप को बदल लेते हैं और बहु बेटों और उनके परिवार के को उचित सम्मान देते हैं, वे मुंह नहीं ताकते हैं, ठीक है, मुंह नहीं ताकते हैं पूछा गया है, मुंह ताकते हैं के बारे में दिया हुआ है पेपर में, ठीक। तो मैं बता रहा हूँ कि आपको तीन चार बार पढ़ना पड़ेगा तभी आप समझ पाएंगे पूरी बात। माता पिता अपने प्यार दुलार समस्त संसाधन के दिए जाने के बावजूद आज की पीढ़ी जो है उससे आत्मीयता गायब है जो पुरानी पीढ़ी तक विद्यमान थी। इसका सबसे उचित कारण क्या हो सकता है पैसेज के हिसाब से? तो पीढ़ियों के अंतरण के कारण जीवन मूल्यों के बदलने से युवा पीढ़ी अदूरदर्शी और असहनशील हो गई है और उसकी ग्रहणशीलता कम होती जा रही है। ये पैराग्राफ में साफ तौर पर दिया हुआ है, तो हमारा ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है कि संतान के साथ रहने की इच्छा होते हुए भी कई माँ बाप अकेले रहने का अकेले क्यों रह जाते हैं, सबल तर्क बताइए।
तो मैं एक एक करके एलिमिनेट करता हूँ। बी बिल्कुल गलत है। माँ माँ बाप का संतान उसके परिवार के प्रति रूखा व्यवहार, वाणी का संयम, बहु बेटों की ज़िंदगी में अधिक दखल अंदाजी करना, ये सब है। माँ बाप का बीमार और लाचार होना, अपने संतान द्वारा, अपने अपने द्वारा संतान पर किए गए एहसान, एहसानों को लगातार बताते रहना। इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है। बी, सी और डी के बारे में जो अप्रोप्रिएट इन्फॉर्मेशन हमको मिल रही है वो ये है कि उन्हीं द्वारा पालित पोषित बच्चे उन्हें अपने परिवार का सदस्य नहीं मानते हैं, इस कारण माँ बाप अकेले रह जाते हैं, ठीक। तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इनमें से कोई नहीं, यही मोस्ट अप्रोप्रिएट है। और अगर आयोग इसको नहीं मानता तो आपको जरूर चैलेंज करना चाहिए एक बार। इनमें से कौन से बच्चे माता पिता को वृद्धाश्रम में में भेज देने की बात करते हैं, ठीक है। जो बच्चे संस्कारहीन और अविवेकी होते हैं और अपने भविष्य को नहीं देख पाते वही ऐसा करते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। जजिया कर फिर से लगाने वाला सुल्तान कौन है? किस सुल्तान, माफ़ कीजिएगा, कौन सा मुगल शासक है जिसने जजिया कर को री इम्पोज किया था? तो री इम्पोज किया था औरंगजेब ने, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। इसके बाद है कि कौन सा सबसे महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है अंग्रेजों का? तो रेलवेज बहुत महत्वपूर्ण है, ऑप्शन नंबर सी, डलहौजी के समय। पंचतंत्र की कथाएं किसके द्वारा लिखी गई थी? विष्णु शर्मा के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी सही है। देन इसके बाद है कि गौतम बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला पहला उपदेश किस मुद्रा में दिया था? धम्मचक्र परावर्तन की मुद्रा में, ऑप्शन नंबर सी। दरबारी कवि हरिषेण के कौन थे या फिर प्रयाग प्रशस्ति के लेखक कौन थे? हरिषेण वो किसके दरबारी कवि थे? समुद्रगुप्त के, ऑप्शन नंबर सी। देन इसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का कारण इसमें पूछा गया। ये एब्सोल्यूट जैफा क्वेश्चन है, कुछ यहाँ पे नहीं पता चल रहा है आपको, ठीक है, क्योंकि कारण में बी भी प्रबल है काफ़ी और सी भी प्रबल है, ठीक है, डी भी कुछ हद तक रिलेट कर सकते हैं, लेकिन दांडी मार्च प्रोसेस का भाग था, ये कारण नहीं था। तो बी और सी में कंफ्यूजन है, ठीक है। अगर यहाँ पे होता है इनमें से सभी, इनमें से सभी हो जाता तो यहाँ पे ए मोस्ट अप्रोप्रिएट हो जाता। Study for civil services अभी डिनाई कर रहा है इस बात को, मतलब इस फैक्ट को। इसका आंसर जो है एग्जाम बोर्ड ही बताएगा, आंसर की में ही आएगा इसका सही आंसर, ठीक है। इसके बाद है कि अठारह सत्तावन के विद्रोह का परिणाम क्या था? परिणाम यह था कि ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्तियों को ब्रिटिश क्राउन को दे दिया गया था, ऑप्शन नंबर ए। पृथ्वी का सबसे बड़ा अंतःस्थलीय जल निकाय कौन सा है? इसका उत्तर हो जाएगा Caspian sea, option number D. ये खारे पानी की झील है, ध्यान रखिएगा। भारत का सबसे पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो भारत का मतलब स्वतंत्र भारत का सबसे पहला भारतीय गवर्नर जनरल कौन था ये बताना है, तो इसका उत्तर चक्रवर्ती राजगोपालाचारी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। फिर इसके बाद है कि बर्मा को भारत से अलग किया गया था उन्नीस सौ सैंतीस में एक अप्रैल को किस अधिनियम के तहत? उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के तहत, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। किसने आईएनए का गठन किया था? आईएनए का गठन सबसे पहले लिखा है, ठीक है, मुक्त करने के लिए किसने आईएनए का सृजन किया था? यहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय सेना की बात कर रहे हैं, आज़ाद हिंद फौज की बात नहीं कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा। आज़ाद हिंद फौज होता तो इसका उत्तर रास बिहारी चला जाता, लेकिन इसका उत्तर हो जाएगा मोहन सिंह, आईएनए का हो जाएगा मोहन सिंह, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। सागौन या फिर टीक के जंगल कहाँ पे पाए जाते हैं? सर्वाधिक पाए जाते हैं मध्य प्रदेश में, ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद सामान्य वर्षा में अचानक वृद्धि हो जाती है, कई दिनों तक होती है, इसको मानसून का प्रस्फोट यानी कि बस्ट बोलते हैं, ऑप्शन नंबर डी। जीएमटी का पूर्ण रूप है Greenwich mean time, option number C. Then इसके बाद एक हज़ार लोगों पर जीवित जन्मों की वार्षिक संख्या किस नाम से जाना जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा crude birth rate, option number B. Then इसके बाद है कि निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण, कितने निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में? चौदह बैंकों का। आ, कौन सा उद्योग सार्वजनिक क्षेत्र के लिए ही आरक्षित था? ये आपको ना भी पता होता तो आप कर लेते, क्योंकि अभी भी सार्वजनिक क्षेत्र के पास ही एटॉमिक जनरी एटॉमिक एनर्जी जनरेशन, ये कभी भारत ने प्राइवेट को नहीं दिया है, ऑप्शन नंबर सी।
उसके बाद योजना आयोग के अंतिम उपाध्यक्ष कौन थे? इसका उत्तर हो जाएगा श्री मोंटेक सिंह आलूवालिया। भारत का सबसे बड़ा नियोक्ता कौन है? ध्यान रखिएगा, सबसे बड़ा नियोक्ता आज भी एग्रीकल्चर है, यानी कि प्राथमिक क्षेत्र है। तो हमारा उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ए। भारत में हरित क्रांति का आरंभ स्थल कौन सा था? पंजाब था और फिर ये वेस्ट यूपी में फैल गया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है। देन इसके बाद है कि अल्पसंख्यकों के हितों का आरक्षण जो है किस आर्टिकल में दिया हुआ है? यह है आपका आर्टिकल नंबर उनतीस, ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से राजनीति निदेशक का तो नया कौन सा जोड़ा गया था? तो समान आय समान न्याय, माफ़ कीजिएगा, समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता जोड़ा गया था इसमें। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। Equal justice and free legal aid. इसके बाद मौलिक कर्तव्य कौन सा? मौलिक कर्तव्य सभी हैं। Protect the sovereignty, integrity and unity of India, safeguard public property, develop scientific temper and humanism. सभी अम्लों में एच जरूर रहेगा, यानी कि हाइड्रोजन रहेगा। नॉन स्टिक खाना पकाने के बर्तन में टेफ्लॉन लगाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी। 245 के अनुसार कानून बनाना या विधि बनाना संसद का कार्य है, ऑप्शन नंबर डी। सरकारिया संबंधित है किससे? केंद्र राज्य संबंध से, ऑप्शन नंबर सी। कब रिपोर्ट सबमिट किया था इसने, ये आप कमेंट करके बताएंगे। प्रकाश वर्ष से हम क्या मापते हैं? स्टेलार डिस्टेंसेस, यानी कि तारकीय दूरी, ऑप्शन नंबर बी। Then इसके बाद हमारा सवाल है कि सबसे बुद्धिमान स्तनधारी कौन माना जाता है? डॉल्फिन माना जाता है, ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद है कि पौधों का विकास किससे प्रभावित होता है? Quality, quantity and duration of light. Quality, quantity और ड्यूरेशन तीनों इंपॉर्टेंट लाइट की, ऑप्शन नंबर ए। स्थावर का विलोम जंगम होता है, ये आरओ से कॉपी किया हुआ क्वेश्चन है। बिल्ली को पहले दिन मार देना चाहिए का आशय है, भय को, भय का शमन शुरू में ही कर देना चाहिए, ठीक है। स्वल्प का विलोम हो जाएगा सु और अल्प। इति और इति का हो जाएगा समाप्ति और आपदा या विघ्न, ऑप्शन नंबर सी। ये एम पी का कॉपी किया हुआ सवाल है। इसमें है फिर ईश्वर में विश्वास रखने वाला आस्तिक है, ये सिंपल सा था। इंग्लिश का पैराग्राफ देख लेते हैं, वैलेंटाइंस डे के बारे में है इसमें। वैलेंटाइंस डे के बारे में पूछा है कि टीचर्स को जो चिल्ड्रन है, स्कूल चिल्ड्रन, वो कैसा गिफ्ट देते हैं? थैंक यू कार्ड देते हैं, option number D. Valentine day क्या ऑफिशियल हॉलीडे है यूएस में? तो इसका उत्तर है नहीं, नॉर्मल हॉलीडे ऑफिशियल नहीं है। टेम का हो जाएगा यहाँ पे डोकाइल। सिनोनिम पूछा है, रैपिड का हो जाएगा टार्डी। रैपिड का मतलब हो जाता है द्रुत और टार्डी का मतलब हो जाता है मंथर, जैसे हम लोग हिंदी में पढ़ते हैं। फिर उसके बाद हो जाएगा one is indifferent to the pleasure and pain, ये हो जाएगा stoic, stoic, option number C. Then इसके बाद हम देखेंगे दो करंट अफेयर और हैं यहाँ पे छियानवे नंबर में आ, कि आ, जो ये भारत गौरव पर्यटक ट्रेन जो चली थी सफदरजंग रेलवे स्टेशन से, कहाँ पर गई थी? ये गई थी नेपाल तक, ठीक, ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद है कि मजबूत और दीर्घकालिक साझेदारी के तहत पचहत्तर एम्बुलेंस, सत्रह स्कूल बसें उपहार में किसने दी हैं? भारत ने दी है नेपाल को, ऑप्शन नंबर डी। अब यहाँ से मैथ्स, रीजनिंग और ग्राफ तालिका वाला सोल्यूशन आप देखिए।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर उनतीस से तैंतीस के बीच जो हमें डेटा इंटरप्रिटेशन सेक्शन सॉल्व करना है, वहाँ से एक अलग सेक्शन यानी कि डेटा इंटरप्रिटेशन, रीजनिंग और एप्टीट्यूड की शुरुआत हो जाती है। उनतीस से तैंतीस के लिए हमको इस पर्टिकुलर टेबल को ध्यान में रखना है, जिसमें हमें अलग अलग सालों में पांच अलग अलग जिलों से कितने लोग एग्जाम देने गए, कितनों ने उसको पास किया और कितनों को फाइनली वो पोस्ट मिली जिसके लिए वो एग्जाम था, इस चीज़ की इन्फॉर्मेशन दी गई है। सीधे क्वेश्चन पे आते हैं उनतीस नंबर में, जिसमें पूछा हुआ है कि कौन सा ऐसा जिला है जिसमें सिलेक्टेड कैंडिडेट्स का जो एवरेज है सभी सालों में वो सबसे कम है।
ए सी ई डी ये सारे जिले अपने पास हैं, तो ए का एवरेज निकाल लेते हैं सिलेक्टेड कैंडिडेट्स के लिए। तो दो तरीके हैं इसके, या तो सबको जोड़ के पाँच से आप काट दें, या तो फिर आप जो है सबका एवरेज ले लें अपने मन से कोई भी एवरेज मानते हुए। तो जैसा कि हमें डेटा दिख रहा है, एक अप्रॉक्सीमेट एवरेज सेवेंटी हम ले लेते हैं, तो ये जो चौरानवे है ये चौबीस ज़्यादा है प्लस ट्वेंटी फोर, उसके बाद अड़तालीस जो है ये सत्तर से बाईस कम है तो माइनस ट्वेंटी टू, फिर बयासी बारह ज़्यादा है तो ये बारह, नब्बे बीस ज़्यादा है तो बीस और सत्तर कोई डिफरेंस नहीं तो जीरो। यहाँ पे हम देखेंगे चौदह बीस चौंतीस, दो बारह चौदह बीस चौंतीस बटे पाँच मतलब सिक्स पॉइंट एट, तो सेवेंटी प्लस सिक्स पॉइंट एट यानी सेवेंटी सिक्स पॉइंट एट यहाँ से आया। अब उसके बाद सी, इन सबका एवरेज चाहिए, तो इसमें भी हम सेवेंटी मानेंगे क्योंकि डेटा ऑलमोस्ट सिमिलर है। तो ये सेवेंटी एट है प्लस एट, ये एट्टी फाइव प्लस फिफ्टीन, ये अड़तालीस तो माइनस ट्वेंटी टू, ये सेवेंटी तो जीरो, ये एट्टी तो टेन, पंद्रह आठ तेईस, तेईस दस तैंतीस में बाईस गया तो ग्यारह, ग्यारह बटे में पाँच हुआ टू पॉइंट टू, मतलब ये हुआ सेवेंटी टू पॉइंट टू। फिर डी, इन सबका चाहिए, वापस से हम सेवेंटी मानेंगे क्योंकि सेम टाइप का डेटा है। ये एट्टी फाइव फिफ्टीन सेवेंटी तो जीरो, ये minus five fourteen minus ten, दस पाँच पंद्रह, ये पंद्रह कट गया, चौदह बटे में पाँच हुआ टू पॉइंट एट, ये सेवेंटी टू पॉइंट एट। अब फाइनली ई की बात करते हैं, इसमें भी वापस से सेवेंटी ले लेते हैं, ये फाइव, ये भी फाइव, ये भी फाइव, ये फिफ्टीन माइनस का क्योंकि पचपन है, ये माइनस टेन और ये फाइव, ये माइनस फाइव हुआ बाई टू यानी टू पॉइंट फाइव, ये सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव हुआ क्योंकि सत्तर माइनस दिस, तो ई का एवरेज जो है वो मिनिमम आ चुका है। तो कौन सा वाला जिला होगा, डिस्ट्रिक्ट ई, मतलब ऑप्शन ए। इसके बाद नेक्स्ट वाले में पूछा गया है कि कौन सा ऐसा साल है जिसमें जिला सी से जो कैंडिडेट सिलेक्ट हुए हैं क्वालिफाइड में से उसका परसेंटेज मिनिमम है। तो करना क्या है, ये है जिला सी, अब आपके पास साल दिए गए हैं बारह, तेरह और ग्यारह, इन तीन सालों में कंपेयर करना है सी के लिए। तो ये अठहत्तर बटे सात सौ बीस, ये टेन पॉइंट समथिंग आ रहा है, आप क्लियरली देख सकते हैं। फिर उसके बाद eighty five by six twenty, वैसे ही तेरह में है forty eight by forty eight hundred into hundred, ten percent, ये फोर हंड्रेड है, सॉरी ये ट्वेल्व परसेंट हो जाएगा, लेकिन ये बारह से ऊपर जाएगा क्योंकि दस का मतलब हुआ सिक्सटी टू, एक का मतलब हुआ सिक्स पॉइंट टू, दो मतलब डबल, तो ये कितना आ रहा है, ये तेरह के भी ऊपर जा रहा है। तो यहाँ पे जो साल दो हज़ार बारह है उसके लिए ये मैक्सिमम दिखा रहा है। तो कौन सा वो साल है दो हज़ार बारह, मतलब ऑप्शन डी। उसके बाद इकतीस है कि जिला डी से जितने भी कैंडिडेट सिलेक्ट हुए, इनफैक्ट पास हुए, यहाँ पे सिलेक्ट होना और पास होना दोनों में अंतर है। तो कुल मिला के करना क्या है कि वो साल बताना है जिसमें टोटल जितने भी अपीयर हुए उसमें से कितने क्वालिफाइड हुए वो सबसे कम हो। तो ये है जिला डी, आपको तीन साल के लिए देखना है, बारह तेरह चौदह, जितने भी अपीयर हुए उसमें से पास कितने हुए, six hundred by sixty eight hundred, five twenty five by sixty five hundred और seven twenty by seventy eight hundred. ये eight point eight two percent के आसपास आ रहा है। और ये वाला कितना आ रहा है, ये हो जाएगा 8.07। सिमिलरली ये जो है ये 9.2 के आसपास आ रहा है। तो इन सब में सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है आप क्लियर देख सकते हैं, ये वाली। और ये आ किस साल के लिए रही है, तो साल 2013 के लिए आप क्लियर देख सकते हैं, 525, 6500। तो इस हिसाब से कौन सा वाला ऑप्शन सही हो गया, 2013 वाला, मतलब डी। उसके बाद 32 नंबर है कि साल 2011 में इनमें से ऐसा कौन सा जिला है जिसमें टोटल जितने भी एग्जाम देने गए उसमें से सिलेक्ट कितने हुए, ये सबसे मैक्सिमम हो। आपके पास ए, ए, ई और सी है, इसी में से कंपेयर करना है। तो ये जो ए है इसके लिए देख लेते हैं 2011 में चौरानवे बटे आठ हज़ार इंटू सौ, चौरानवे बटे अस्सी, ये आता है one point one seven five. उसी तरीके से जो सी है seventy eight by seventy five hundred, तो जो seventy eight by seventy five है वो वन पॉइंट ज़ीरो फोर के आसपास है। वैसे ही ई में आप देखें अगर साल 2011 में तो आपको देखने को मिलेगा seventy five by sixty four, one point one seven one. अब इन तीनों में, इसमें, इसमें और इसमें मैक्सिमम वैल्यू ये है। और ये हमें किस साल आ, मतलब कौन से जिले के लिए देखने को मिली, तो जिला नंबर ए, ये कहाँ पे है, सी में। आखिरी क्वेश्चन है इस पर्टिकुलर सेट से कि इस पूरे टाइम पीरियड में, मतलब साल 2011 से 2015 के बीच में ई से जितने भी कैंडिडेट सिलेक्ट हुए और ए से जितने भी कैंडिडेट सिलेक्ट हुए उनको लेना है और बताना है ई जो है वो ए का कितना परसेंट है। तो कुल मिला के ये चीज़ निकालनी है। तो ये है ई, इसका टोटल देख लेते हैं, सात सात चौदह पाँच उन्नीस छः पच्चीस सात बत्तीस तीन सौ बीस तीन सौ तीस तीन सौ चालीस। अब ए की बात करते हैं तो ए के लिए इन सबका टोटल चाहिए, नौ चार तेरह आठ इक्कीस नौ तीस सात सैंतीस आठ दो दस अड़तीस थ्री एट्टी फोर। तो इसको जब आप सॉल्व करने जाएंगे तो एट्टी एट पॉइंट समथिंग आपको मिलेगा, जो कि आपको ऑप्शन बी में दिख रहा है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौंतीस से अड़तीस के लिए अगले ग्राफ की ओर मूव करेंगे, जो कि एक टेबल है जिसमें अलग-अलग महीनों में पांच अलग-अलग कंपनियों पी क्यू आर एस और टी द्वारा कितने कितने प्रोडक्ट बेचे गए हैं इस चीज़ की जानकारी दी गई है। सबसे पहले सवाल में पूछा जा रहा है कि मार्च के महीने में कंपनी पी और आर ने जितने भी प्रोडक्ट बेचे उसका रेशियो क्या है, अप्रैल के महीनों में, महीने में मतलब इन्हीं दोनों कंपनी द्वारा साथ में मिलकर बेचे गए प्रोडक्ट्स हैं। तो बेसिकली पी और आर जो कंपनी है मार्च में 180 और 115 हो गया दो सौ पंचानवे, और अप्रैल की बात करें चौबीस सोलह चालीस मतलब चार सौ, फाइव एट्टी ज़ा फाइव फिफ्टी नाइन ज़ा उनसठ बटे अस्सी ए। उसके बाद अगला है कि कंपनी एस ने जनवरी से लेकर अप्रैल तक जितने भी प्रोडक्ट बेचे, मतलब एक जनवरी में एक अप्रैल में कंपनी एस द्वारा, तो ये है कंपनी एस, जनवरी में बेचे पिचासी और अप्रैल में एक सौ चालीस, पचपन का फ़र्क है पिचासी पे, सौ पे कितना होगा ग्यारह सौ बटे सत्रह का मतलब हो गया यहाँ पे करीब करीब सिक्सटी फोर परसेंट, चौंसठ परसेंट डी। इसके बाद अगला है कि टी कंपनी ने मार्च अप्रैल और मई में जितने प्रोडक्ट बेचे उसमें बत्तीस परसेंट माइल्ड स्टील के थे, तो बेसिकली माइल्ड स्टील के बने हुए प्रोडक्ट आखिर थे कितने, तो मार्च अप्रैल और मई कंपनी टी तीन सौ छः छः बारह दो चौदह, एक सौ चालीस और दस, फोर फिफ्टी। इसका बत्तीस परसेंट कैसे लेंगे? तीस परसेंट मतलब हो गया पैंतालीस तिया एक सौ पैंतीस, एक परसेंट साढ़े चार, दो परसेंट नौ, ये टोटल हुआ वन फोर्टी फोर। तो बस यही आपसे पूछा भी है, वन फोर्टी फोर मतलब सी। उसके बाद अगला है कि फरवरी के महीने में पी एस टी ने जितने भी प्रोडक्ट बेचे उसका अप्रॉक्सीमेट एवरेज क्या है? तो P S T, P S T ये है फरवरी, एक सौ पचपन, एक सौ दस, नब्बे, ग्यारह, नौ, बीस, दो सौ और एक सौ पचपन, तीन सौ पचपन बटे में तीन हुआ लगभग एक सौ अट्ठारह परसेंट। इनफैक्ट एक सौ अट्ठारह जो है वो एवरेज है बी। उसके बाद इस पर्टिकुलर टेबल से आखिरी सवाल अड़तीस नंबर, क्यू कंपनी ने जनवरी और मई में जितने भी प्रोडक्ट बेचे और उन्हीं महीनों में आर ने जितने भी प्रोडक्ट बेचे उनके बीच में अंतर क्या है? तो बेसिकली जनवरी और मई, एक है कंपनी क्यू और दूसरी है आर। तो क्यू का देख लेते हैं, अस्सी और एक सौ बीस हुआ दो सौ, आर देखते हैं एक सौ तीस, एक सौ पचपन, तो एक सौ पचास और तीस, पंद्रह, तेरह, अट्ठाईस और पाँच, टू एट्टी फाइव, कितने का अंतर है? तो सीधे से दिख रहा है पचासी का, डी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर उनतालीस से तिरालीस के लिए इस पाई चार्ट की ओर मूव करेंगे, जिसमें अलग अलग सेक्टर में कितने कितने डिग्री में जो खर्चा हुआ है उस चीज़ की इन्फॉर्मेशन दी गई है। यहाँ पे चाहे पचास हो, छियालीस हो, कोई भी नंबर हो, सब के सब डिग्री में है। इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। तो यहाँ पे उनतालीस में पूछा गया है कि रिसर्च में इवेंट्स की अपेक्षा कितना परसेंट ज़्यादा खर्चा हुआ। तो चूंकि हमसे परसेंटेज में पूछ रहा है इसीलिए हमें एग्जैक्ट डेटा चाहिए भी नहीं। तो कुल मिला के दो सेक्टर आपको देखने हैं, एक तो इवेंट और दूसरा रिसर्च। पैंतीस पैंसठ के बीच में तीस का फ़र्क है, कंपेयर करना है आपको इवेंट से, बिकॉज देन ऑन इवेंट। अब इंटू में सौ, छः सौ बटे सात का मतलब है अप्रॉक्सीमेटली एट्टी सिक्स परसेंट डी। उसके बाद नेक्स्ट है कि हॉस्टल के एक्सपेंसेस में कितना परसेंटेज इन्वॉल्व है टोटल का, ये चीज़ देखनी है। तो हॉस्टल की जहाँ तक बात है तो वो छियालीस है, ये टोटल चीज़ अगर आप जोड़ेंगे तो तीन सौ साठ आएगा, क्योंकि सारी चीज़ डिग्री में है और डिग्री में ये पूरा गोला जब बनता है तो तीन सौ साठ का एंगल बनता है। Forty six by three sixty into hundred, nine ज़ा क्या करना था, छियालीस का परसेंटेज तीन सौ साठ पे लेना था, तो ये करीब करीब ट्वेल्व पॉइंट सेवन परसेंट आएगा ए। इसके बाद है कि अलग अलग क्षेत्रों में टोटल अगर इतना खर्च किया गया हो तो इंफ्रास्ट्रक्चर और हॉस्टल के बीच का डिफरेंस बता दीजिए। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो यह है स्पोर्ट बावन, इंफ्रास्ट्रक्चर है पचास, तो बेसिकली ये दो हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर और स्पोर्ट। तो टोटल ये जो एक सौ अस्सी डबल जीरो ट्रिपल जीरो है ये तीन सौ साठ के बराबर है, क्योंकि ये टोटल एक्सपेंस है, हमें दो की वैल्यू चाहिए। तो ये कितना आएगा फिर, सॉरी एक चीज़ की यहाँ मिस्टेक हो गई, इंफ्रास्ट्रक्चर और हॉस्टल के बीच में डिफरेंस चाहिए। तो इंफ्रास्ट्रक्चर पचास, हॉस्टल छियालीस, तो ये चार है। तो कैलकुलेशन में एक माइनर चेंज ये करेंगे कि तीन सौ साठ का मतलब ये तो खैर फिक्स है ही, हमें चार डिग्री चाहिए। तो ये one eighty double zero triple zero into चार बाई तीन सौ साठ, ये कुल मिला के दो लाख आएगा सॉल्व करने पर, सी। नेक्स्ट है कि स्पोर्ट्स में एजुकेशन की तुलना में कितना परसेंट कम खर्च किया जा रहा है। तो दो चीज़ें चाहिए, स्पोर्ट और एजुकेशन।
तो स्पोर्ट है बावन, एजुकेशन है अस्सी, अट्ठाईस का फ़र्क है बावन अस्सी के बीच में, कंपैरिजन करना है एजुकेशन से। अब परसेंटेज हमें पता चल जाएगा पैंतीस परसेंट। पैंतीस परसेंट कहाँ पे गिवन है? तो डी में। उसके बाद तिरालीस नंबर है कि खेल पर अगर 1.8 करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए गए तो शिक्षा और अनुसंधान पर कितने इन्वेस्ट किए जाएंगे? तो स्पोर्ट ये बावन है, बावन का मतलब हुआ 1.8 करोड़, तो शिक्षा अनुसंधान आठ छः चौदह और पाँच वन फोर्टी फाइव। तो 1.8 करोड़ से तो ऊपर ही वैल्यू आएगी, क्योंकि कहाँ बावन डिग्री में आपको 1.8 करोड़ मिल रहा है तो 145 डिग्री में तो ज़्यादा ही मिलेगा। लेकिन ऑप्शन में तो करोड़ क्या लाख में गिनती चल रही है, चाहे बहत्तर पचास हो सात पच्चीस हो, है तो सब एक लाख के ही अंदर, तो कोई ऑप्शन इसमें मैच करने वाला है नहीं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चवालीस से अड़तालीस के लिए इस पर्टिकुलर लाइन ग्राफ को हमें ध्यान में रखना है, जिसमें दो कंपनियों की बात हो रही है जिनका नाम है ए और बी। अलग अलग सालों में इन्होंने जितना जितना प्रॉफिट कमाया है उस चीज़ की जानकारी दी है। तो ये जो मोटी वाली लाइन है, मतलब यहाँ से लेकर ये पूरा ऐसे, ये कंपनी बी के लिए है, और ये जो पतली वाली लाइन है ऐसे से ये ऐसे, ये ए के लिए है। तो सबसे पहला जो सवाल है चवालीस नंबर, उसमें पूछा है कि साल 2005 में ए और बी उसका रेशियो तीन बटे चार है, तो 2005 में ए और बी तीन बटे चार का मतलब ये हुआ कि इसकी हम 300 मान सकते हैं, इसकी 400 मान सकते हैं। तो ये इनकी टोटल इनकम है, मतलब प्रॉफिट मिला के कंपनी की जो इनकम होती है ना, उसमें जाहिर सी बात है उनका प्रॉफिट शामिल होता है। तो साल 2005 में ये है कंपनी ए, तो ये जो कंपनी ए है इसका जो प्रॉफिट था ये सत्तर परसेंट था, तो सत्तर परसेंट मिल गया तो एक सौ सत्तर परसेंट की वैल्यू तीन सौ है। तो एक्सपेंडिचर, कंपनी की लागत हमेशा हंड्रेड परसेंट होती है, ये चीज़ का हमें पता होना चाहिए। तीन सौ इंटू सौ बटे एक सौ सत्तर, ये आया तीन हज़ार बटे सत्रह। उसी तरीके से बी का हिसाब किताब देख लेते हैं, तो बी का प्रॉफिट यहाँ पे पचास है, मतलब एक सौ पचास परसेंट ये चार सौ है, तो इसकी लागत है हंड्रेड परसेंट, ये आ चुकी है four hundred into hundred by one fifty, fifty three ज़ा फिफ्टी टू ज़ा, ये आठ सौ बटे तीन। तो हमें यहाँ पे क्या पूछा है, एक्सपेंडिचर का रेशियो ए और बी के लिए दो हज़ार पाँच में, तो ए का तो है तीन हज़ार बटे सत्रह इंटू तीन बटे आठ सौ, नब्बे बटे एक सौ छत्तीस यानी पैंतालीस बटे अड़सठ। तो कौन सा ऑप्शन सही हुआ, आप यहाँ पे देख सकते हैं डी ऑप्शन। उसके बाद नेक्स्ट है कि साल 2005 में अगर दोनों कंपनी की इनकम एक ही थी, मतलब जितना ए ने कमाया उतना बी ने कमाया, तो उसी साल ए और बी की लागत का अनुपात आपको चाहिए एक्सपेंडिचर का। तो वापस से वही साल 2005 में चलते हैं, तो 2005 के हिसाब से ए और बी दोनों की इनकम सौ सौ रुपये हो गई। ए का प्रॉफिट है सत्तर, तो एक सौ सत्तर परसेंट बराबर सौ, तो सौ परसेंट यानी एक्सपेंडिचर जो है ये कितना आएगा, hundred into hundred by one seventy, तो ये आया हज़ार बटे सत्रह। उसी तरीके से बी का प्रॉफिट आप क्लियरली देखिए पचास परसेंट यानी वन फिफ्टी परसेंट आपका है हंड्रेड, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू क्या होगी, hundred into hundred by one fifty, ये आया दो सौ बटे तीन। तो रेशियो कितना आएगा, हज़ार बटे सत्रह इंटू तीन बटे दो सौ, पंद्रह बटे सत्रह, पंद्रह बटे सत्रह जहाँ पे भी होगा इसको टिक कर देंगे, तो ये है आपका ए में। अगला है कि साल 2002 में कंपनी बी का एक्सपेंडिचर 200 करोड़ था, तो उसकी इनकम कितनी थी। एक्सपेंडिचर हमेशा 100 परसेंट, तो 100 परसेंट है 200। अब 2002 में कंपनी ए का जो प्रॉफिट है वो 50 परसेंट है, तो प्रॉफिट मिला के ये बना 150 परसेंट, ये टोटल इनकम हो गई two hundred into one fifty by hundred, वापस से इसको चेक कर लेते हैं। हमसे किसके लिए पूछा है? कंपनी बी के लिए। ओके, कंपनी बी जो है इसका पूछा ये तीस है, हंड्रेड परसेंट दो सौ, वन थर्टी परसेंट या या दो सौ इंटू एक सौ तीस बटे सौ, मतलब दो सौ साठ। दो सौ साठ कहाँ पे है? तो बी में। इसके बाद सैंतालीस नंबर की अगर बात करें तो 2001 में कंपनी ए और बी का एक्सपेंडिचर सेम था, मतलब जितनी लागत पहली कंपनी ने लगाई उतनी दूसरी कंपनी ने भी लगाई, और उसी साल दोनों कंपनी की टोटल इनकम यानी दोनों ने कुल मिला के 342 करोड़ कमाए। तो लागत में से जब ये 342 करोड़ का डिफरेंस लिया जाएगा तो प्रॉफिट कितना होगा, इस चीज़ की जानकारी चाहिए। तो साल 2001 ये रहा, ये कंपनी ए है, ये बी है, दोनों के एक्सपेंडिचर सेम है। ये ए है, इसका प्रॉफिट 45 परसेंट, तो ये 145 इनकम हो गई ए की, और बी की इनकम उसी तरीके से 40 परसेंट यानी 140 हो गई। इस बात का मतलब ये है, अब दोनों की जो इनकम है एक सौ पैंतालीस, एक सौ चालीस, टू एट्टी फाइव है, लेकिन सवाल के हिसाब से थ्री फोर्टी टू है, तो टू एट्टी फाइव ना होके थ्री फोर्टी टू। तो हमसे इन्होंने पूछा है दोनों का टोटल प्रॉफिट, तो टोटल प्रॉफिट इसका पैंतालीस, इसका चालीस, यानी पिचासी। पिचासी का मतलब क्या है? ये निकल आएगा three forty two into eighty five by two eighty five, तो सेवनटीन इक्कम सत्रह, नहीं पाँच पचम पच्चीस, पाँच सत्ते, फाइव सेवनटीन ज़ा, नाइनटीन थ्री ज़ा, उन्नीस इक्कम उन्नीस, उन्नीस अट्ठे, थ्री सिक्स ज़ा, सत्रह छिंग एक सौ दो, एक सौ दो करोड़ यहाँ से करेक्ट हो गया, बी ऑप्शन। डेटा इंटरप्रिटेशन का आखिरी क्वेश्चन देखेंगे, और इस पर्टिकुलर सेट का भी ऑब्वियसली अड़तालीस नंबर में दिया हुआ है कि साल 2003 में कंपनी ए की जो लागत है वो 200 करोड़ है, यानी 100 परसेंट बराबर 200 करोड़, और उसी साल कंपनी की जो इनकम है, तो उस साल कंपनी की इनकम कितनी है ये पता कर लेंगे, तो ये 60 यानी 160 परसेंट अगर इसका लिया तो 200 hundred into one sixty by hundred, ये 320 हुआ। अब यही 320 करोड़ क्या हो जाएगा साल 2006 में कंपनी का एक्सपेंडिचर। तो साल 2006 के लिए बात करें तो 100 परसेंट यानी उसका एक्सपेंडिचर 320 है, तो उसी साल कंपनी की इनकम कितनी है, मतलब प्रॉफिट जोड़ के, तो ए कंपनी का प्रॉफिट ये पैंतालीस, वन फोर्टी फाइव परसेंट, ये हमें चाहिए। तीन सौ बीस इंटू एक सौ पैंतालीस बटे में सौ, फाइव टू ज़ा, पाँच दूनी दस, फाइव नाइन ज़ा, टू सिक्सटीन ज़ा, उनतीस इंटू सोलह, तीस माइनस एक इंटू सोलह, चार सौ अस्सी माइनस सोलह, चार सौ चौंसठ। तो कौन सा वाला ऑप्शन सही होगा? सी वाला। उसके बाद सतहत्तर नंबर की अगर बात करें तो this cube plus this cube यानी A cube plus B cube, A का मतलब है ये, बी हुआ ये, और नीचे है A square minus A into B plus B square. तो A cube plus B cube क्या होता है? A plus B into A square plus B square minus A B, और नीचे आपका है A square minus A B plus B square. अब एक चीज़ बताइए, क्या ये और ये एक ही नहीं है? बिल्कुल है, तो ये कट जाएगा। Final answer A plus B होगा, यानी two point one plus five point eight मतलब सेवन पॉइंट नाइन ए। उसके बाद नेक्स्ट है वेन डायग्राम से सत्तर परसेंट लोग फिजिक्स में पास हुए, अस्सी परसेंट रीजनिंग में पास हुए, पचपन परसेंट दोनों में पास हुए। अब ये जो सत्तर परसेंट फिजिक्स वाले पास हुए ना, इसका ये मतलब है कि इनमें से कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जो रीजनिंग में भी पास हुए हैं, क्योंकि ये कहीं नहीं लिखा है ये सत्तर परसेंट सिर्फ फिजिक्स में पास हुए हैं। उसी तरीके से जो अस्सी परसेंट रीजनिंग वाले हैं, इनके बारे में ये कहीं मेंशन नहीं है कि ये सिर्फ रीजनिंग वाले हैं, इनमें से कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जो फिजिक्स में भी पास हुए हों। तो बेसिकली दो सब्जेक्ट हैं तो दो सर्कल बनेंगे, ये फिजिक्स के लिए, ये रीजनिंग के लिए। फिजिक्स वाले हैं सेवेंटी परसेंट, रीजनिंग वाले एट्टी परसेंट, और दोनों यहाँ लिखे जाएंगे क्योंकि यही एक ऐसा पोर्शन है जो दोनों सर्कल में कॉमन है।
तो यहाँ पचपन लिखा जाएगा। अब इस पूरे सर्कल की वैल्यू सत्तर है, जिसमें पचपन यहाँ पे आ गई तो बाकी यहाँ पे सत्तर में से पचपन गया तो पंद्रह। उसी तरीके से इस पूरे सर्कल की वैल्यू अस्सी है, जिसमें से पचपन यहाँ पे है तो बाकी यहाँ अस्सी माइनस पचपन यानी पच्चीस। अब पचपन पच्चीस हो गया अस्सी, अस्सी पंद्रह हो गया पंचानवे। तो पंचानवे परसेंट ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं जरूर पास हुए हैं, तो बाकी का पाँच परसेंट जो है फेल हुआ है, दोनों में ही फेल हो गया क्योंकि कहीं नहीं पास हो पाया, तो फाइव परसेंट सी। इसके बाद यहाँ पे कहा गया है कि इनमें से सबसे बड़ा फ्रैक्शन कौन सा है, तो पहले इन दोनों को कंपेयर करते हैं। चार सत्ते अट्ठाईस, फाइव नौ पंजे पैंतालीस, तो पैंतालीस किसके ऊपर लिखा हुआ है, इसके, तो अभी तक ये बड़ा है, four by nine rule out हो गया। उसके बाद इन दोनों को कंपेयर करते हैं, थर्टीन फाइव सिक्सटी फाइव, ये सेवेंटी सेवन, बड़ी संख्या सेवेंटी सेवन जो कि इसके नीचे लिखी है, तो ये बड़ा है, five by seven rule out हो गया। इसके बाद इन दोनों को कंपेयर करते हैं, सेवनटीन इलेवन ज़ा वन एट्टी सेवन, थर्टीन थर्टीन ज़ा वन सिक्सटी नाइन, तो बड़ा कौन, तो ये किसके ऊपर, तो इसके ऊपर, thirteen by seventeen rule out, तो बाई डिफॉल्ट बी आपका सही हो जाता है। नेक्स्ट हमसे बयासी नंबर पूछा गया है इसका स्क्वायर रूट, तो क्या करेंगे हम, ऑप्शन उठाएंगे, ऑप्शन का स्क्वायर करके चेक करेंगे क्या कि क्या ये चीज़ हमें मिलेगी। रूट थ्री प्लस फाइव, तो तीन प्लस पच्चीस ये अट्ठाईस आ गया, जबकि इधर नौ है, ये रूल आउट हो गया। ऐसे ही ये पाँच और ये नौ चौदह, ये भी रूल आउट, ये रूट फाइव हो गया आपका, पाँच प्लस चार minus two into two into root five, nine minus four root five, ठीक, तो ये वाला यहाँ से सही हो गया। उसके बाद अगले में आपसे पूछा हुआ है एवरेज, इन सबका एवरेज, तो जैसी कि संख्या में दिखाई पड़ रही है हम एक सौ पचास एवरेज मान लेते हैं, तो ये एक सौ अट्ठावन ज़्यादा है, ये पच्चीस कम है, ये एक सौ पाँच कम है, ये तीस कम है, ये अड़तालीस कम है। एक सौ अट्ठावन माइनस एक सौ तीस, एक सौ साठ, दो सौ आठ, तो ये हुआ माइनस का पचास बटे में एक दो तीन चार पाँच, ये दस माइनस का, यानी कि जितना भी एवरेज हमने माना था वो दस कम है एक्चुअल एवरेज, तो एक सौ पचास माइनस दस एक सौ चालीस। फिर पंचानवे, इनफैक्ट चौरानवे नंबर से बात करेंगे रीजनिंग सेक्शन की। इसमें एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए ए ने बी से क्या कहा, वह मेरी माँ के पिता की इकलौती बेटी, तो माँ के पिता आपके नाना होगा और नाना की जो बेटी है उसकी दो पॉसिबिलिटी होती है, या तो आपकी मम्मी या मौसी, और चूंकि बेटी इकलौती है कोई बहन नहीं है, इस वजह से वो आपकी मम्मी है। तो वो ये कहना चाह रहा है कि वो उसकी माँ है, तो जो ए है जिसने ये बात कही है कि वो उसकी माँ है, तो वो जाहिर सी बात है फोटो वाले व्यक्ति का बेटा होगा ए। उसके बाद है स्टेटमेंट बेसवाल, तो स्टेटमेंट जो हिंदी में लिखे हुए हैं वो कुछ इस तरीके से आप चाहें तो देख सकते हैं यहाँ पे, बाकी इसका इंग्लिश वर्जन आपको यहाँ दिखाया जा रहा है। पहला स्टेटमेंट आपके सामने है कि जितनी भी लैपटॉप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है इन्होंने लैपटॉप की कीमतें बढ़ा दी हैं। दूसरा है कि सरकार ने हाल ही में लैपटॉप पर ड्यूटी बढ़ा दी है। तो क्या हम इन दोनों को कुछ इस तरीके से रिलेट कर सकते हैं कि चूंकि सरकार ने लैपटॉप के ऊपर ड्यूटी बढ़ा दी है इसलिए लैपटॉप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ने लैपटॉप की कीमत बढ़ा दी है। मतलब ये जो दूसरा स्टेटमेंट है ये किसी चीज़ का कारण है, और चूंकि ऐसा है तो इस वजह से जो असर हमें देखने को मिला है वो ये है कि लैपटॉप की कीमतें बढ़ चुकी हैं। तो स्टेटमेंट टू कॉज हुआ, यानी कोई भी चीज़ हो रही है और उसकी वजह से जो नतीजा या असर देखने को मिल रहा है वो फर्स्ट में है। Statement two is the cause and first is its effect, D. उसके बाद अट्ठानवे नंबर में पूछा हुआ है ऑड वन आउट, तो सात सौ एक, एक सौ एक, चार सौ एक, तीन सौ एक, इनसे क्या पता चलता है। सम ऑफ डिजिट करके देखते हैं, सात एक आठ, चार एक पाँच, तीन एक चार, एक एक दो।
तो यहाँ पे दो, आठ और चार इवन नंबर है, जबकि जो पाँच है वो ऑड है, इस वजह से मोस्ट प्रोबेबली बी होना चाहिए। उसके बाद निन्यानवे नंबर है कि एक जनवरी 2006 को रविवार था तो एक जनवरी 2010 को क्या होगा? तो एक एक जीरो सात को सीधे सीधे मंडे लिख देंगे, क्योंकि सीधे से प्लस वन, क्योंकि बीच में कोई लीप ईयर इन्वॉल्व है नहीं। एक एक जीरो आठ जीरो आठ लीप ईयर है, लेकिन क्या उसकी उनतीस फरवरी पार हुई है? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि हम उसकी एक जनवरी पे खड़े हैं। तो यहाँ पे भी प्लस वन ट्यूसडे आ गया। एक एक जीरो नौ, अब यहाँ ध्यान देने की जरूरत है। एक एक जीरो आठ जो कि एक लीप ईयर था, इसकी उनतीस फरवरी पार करते हुए हम अगले साल एक एक जीरो नौ पे पहुंचे हैं, तो प्लस टू, तो ये ट्यूसडे से थर्सडे हुआ। अब एक एक दस, सीधे से प्लस वन, क्योंकि ना तो नौ लीप ईयर है ना दस, ये हुआ फ्राइडे, फ्राइडे मतलब बी, शुक्रवार। इसके बाद सौ नंबर में कोडिंग एंड डिकोडिंग का है, एक्टिव का कोड ये है। एक लॉजिक है कि ए से ई प्लस फोर, लेकिन यहाँ पे जब इफेक्ट में ई का प्लस फोर बनाने जाएंगे तो आई आना चाहिए, जो ऑप्शन में है नहीं। अब यहाँ पे एक चीज़ आप नोटिस करिए, ये ए और ई, ये ई और ए मतलब बदल दिया, तो यहाँ भी ई टी है तो टी ई बना देंगे, तो पहला लेटर टी चाहिए, दूसरा आखिरी का ई चाहिए। ये चीज़ यहाँ पे है, यहाँ पे है, लेकिन यहाँ नहीं है। दो ऑप्शन हमारे वैसे ही हट गए। इसके बाद सी से डी, तो इधर एफ से जी, उसके बाद टी से यू, तो इधर एफ से जी, तो टी डबल जी कहाँ है शुरू में, सी में, इसको टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे।